जय माता दी दोस्तों, स्वागत है आप सबका लाल किताब के ज्ञान के इस प्रोग्राम में। नमस्कार करते हैं गुरुदेव को और गुरुदेव की वंदना से शुरू करते हैं। गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुदेवो महेश्वरा गुरु साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। दोस्तों, आज हम सूर्यदेव खाना नंबर चार के फल और उपायों की चर्चा करेंगे। दोस्तों, 1942 की लाल किताब में चौथे घर में बैठे हुए सूर्य को दाईं आँख का डेला या फिर बुआ का लड़का कहकर पुकारा है और उन्नीस सौ बावन की किताब में लिखा है चौथे घर में सूर्य हो तो ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए धन जोड़ जोड़ कर मरता है और खुद को उस धन का उपाय उपयोग करने का मौका नहीं मिलता। ऐसे व्यक्ति की औलाद पर भी इसका बुरा असर पड़ सकता है, लेकिन जो भी उसकी औलाद बचेगी वो करोड़पति हो जाएगी। तो ऐसे व्यक्ति को धन खुद पर भी खर्चना चाहिए, इससे ये बात समझ में आती है। नहीं तो जो उपाय, जो फल है ग्रह का, वो तो यही कहता है कि ऐसा व्यक्ति धन जोड़ता रहेगा और उसका उपयोग नहीं कर पाएगा। सूर्य चार के समय चंद्रमा जिस घर में बैठा हो तो व्यक्ति को उस घर के रिश्तेदारों से धन मिलता है। यानी अगर सूर्य चंद्रमा तीसरे घर में हो तो भाई से, चौथे घर में हो तो माता आदि से धन प्राप्त होता है। सूर्य चार के समय व्यक्ति को किसी नए आविष्कार से भी लाभ मिलता है। ऐसा फल विशेषकर तभी मिलता है जब चंद्रमा चौथे घर में हो। सूर्य चार के समय यदि बुध दसवें घर में हो और मंगल भी शुभ हो तो व्यक्ति को सरकारी यात्राओं से और अपने व्यवसाय में भी यात्राओं से लाभ होता है। ऐसे व्यक्ति बहुत बढ़िया बिजनेसमैन बन सकता है। यदि बृहस्पति दसवें घर में हो तो बृहस्पति का असर सोने जैसा हो जाता है और इसका शुभ असर उसके पिता पर भी पड़ता है। यदि ऐसा व्यक्ति बुजुर्गों के काम को छोड़ देगा और कोई नया काम करेगा तो उसके लिए लाभदायक होता है। यानी ऐसे व्यक्ति को देखा गया है कि वो अपने बुजुर्गों के काम से हटकर अपना कुछ अलग काम शुरू करे तो उसे लाभ मिलता है। लेकिन इसके लिए चंद्रमा की भी स्थिति देखनी होती है। चंद्रमा अच्छे होने चाहिए और मंगल भी अशुभ नहीं होने चाहिए। सूर्य चार के समय पापी ग्रह यानी राहु केतु या फिर शनिदेव अशुभ हालत में हो तो इसका असर औलाद पर भी अच्छा नहीं होता।
सूर्यचार के समय बृहस्पति दसवें में हो तो सोने की चोरी होने का डर भी लगा रहता है। सूर्यचार के समय यदि चंद्रदेव शुभ हालत में हो, बृहस्पति देव चौथे घर में हो, मंगल बद हो तो शादी और औलाद में गड़बड़ी देखी जाती है। तो दोस्तों, ये सूर्यदेव के चौथे घर में फल थे। अब हम उपायों की चर्चा करते हैं। इसमें अधिक उपाय नहीं है, ज़्यादातर सावधानियां ही हैं। पहली सावधानी है, व्यक्ति को ज़्यादा लालच से बचना चाहिए। ज़्यादा लालची होना इस व्यक्ति के लिए नुकसानदेह साबित होगा। दूसरा उपाय या सावधानी कहें, ऐसे व्यक्ति को मंदे कामों से बचकर रहना चाहिए। और व्यवसाय के लिए ऐसे व्यक्ति को अंधों को खाना खिलाना, अंधों को रोटी खिलाना अच्छा रहेगा। अंधों वाले, अंधे व्यक्तियों के उपाय के लिए कभी भी उनको पैसे नहीं देने होते हैं, याद रखिए। खाना खिलाइए, उनको भरपेट खाना खिलाइए, ये एक बहुत ही अच्छा उपाय है व्यवसाय को अच्छा करने के लिए। तो दोस्तों, आज हमने सूर्यदेव खाना नंबर फल चार के फल और उपायों की चर्चा की। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको हेल्प करेगी। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। जय माता दी।